My name is Ankur and I welcome to all on your channel R to M. बहुत टाइम से मेरे पास एस्पिरेंट्स की डिमांड आ रही थी कि सर एक ट्रिक चाहिए nomenclature ऑफ refrigerants के लिए, क्योंकि इसको समझने में बहुत प्रॉब्लम होती है, एग्जाम वो कम टाइम में करना होता है। तो मैं आपको ट्रिक दूंगा आज nomenclature ऑफ refrigerants. तो ट्रिक देने से पहले थोड़ा सा हम लोग बेसिक देखते हैं, उसके बाद ट्रिक क्या है जिससे कि क्वेश्चन हम सेकंड में सॉल्व कर सके एग्जाम में। तो लेट्स स्टार्ट द सेशन। सबसे पहले देखिए, जब हम लोग पढ़ेंगे nomenclature ऑफ रेफ्रिजरेंट, इसमें तीन चीज़ आएगा। पहला है सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, दूसरा है अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन और तीसरा है inorganic compound. सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन मतलब होता है कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन मतलब होता है कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड, और इनऑर्गेनिक सबको पता है जिसमें कार्बन एटम ना हो। तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का जो nomenclature होगा वो कुछ इस तरीके से होगा, उसमें कार्बन होगा, हाइड्रोजन होगा, फ्लोरीन होगा, क्लोरीन होगा, C H F C L ऐसे लिख लीजिए पहले, सी एच एफ सी एल, फिर M N P Q, M number of carbon atoms, N number of hydrogen atoms, P number of chlorine atoms, Q number of chlorine atoms, C H F C L M N P Q इसमें लिख लिया। सिमिलरली यहाँ भी लिख लीजिए अनसैचुरेटेड में C H F C L M N P Q, M है number of carbon atoms, N है नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स, पी है नंबर ऑफ क्लोरीन एटम्स और क्यू है नंबर ऑफ क्लोरीन एटम्स। और इसका फॉर्मूला होता है सैचुरेटेड का R dash M minus one N plus one P. Unsaturated में क्या करना है, सेम फॉर्मूला है, बस आपको एम माइनस वन से पहले एक वन लगा देना है, बाकी एज इट इज सेम है, R dash one M minus one N plus one P. तो आर डैश के बाद एम माइनस वन एक डिजिट को बता रहा है पूरा, एन प्लस वन पूरा एक डिजिट बता रहा है, पी पूरा एक डिजिट बता रहा है, मतलब आर डैश के बाद टोटल तीन डिजिट रहेगा सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में, R dash M minus one N plus one P. Unsaturated में आर डैश के बाद चार डिजिट रहेगा, एक एम माइनस वन पूरा एक डिजिट है, एन प्लस वन पूरा डिजिट, पी एक डिजिट है, तो R dash one M minus one N plus one P. और यहाँ पे होता है N plus P plus Q is equal to M plus two saturated में, और यहाँ पे होता है N plus P plus Q is equal to two M unsaturated में। अब सैचुरेटेड का एग्जाम्पल क्या है, R eleven, R twelve, R twenty two, R one thirty four A, और अनसैचुरेटेड का एग्जाम्पल है R one one five zero. Clear. अब मान लीजिए एग्जाम में आपको बोला गया कि आप आर इलेवन का केमिकल फॉर्मूला निकालिए, ठीक। सबसे पहले आर इलेवन के आर के बाद दो डिजिट आ रहा है, जबकि मैंने बोला सैचुरेटेड में होगा तीन digit, R dash M minus one एक डिजिट है, एन प्लस वन एक, पी एक। तो हम क्या करेंगे, आर वन वन को लिखेंगे आर जीरो वन वन, तब आर के बाद तीन डिजिट आया, तब ये होगा सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। अब कंपेयर करिए R dash M minus one N plus one P से, एम माइनस वन की वैल्यू जीरो, तो एम की value one, N plus one की वैल्यू वन तो एन की वैल्यू जीरो और पी की वैल्यू डायरेक्टली वन है, और N plus P plus Q से is equal to M plus two, solve करिए Q is equal to three, put कर दीजिए C H F C L, C एक एम, एम है नंबर का मतलब एक हो गया, सी की वैल्यू वन हो गई, एन, एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एन जीरो है, एच जीरो हो गया, पी आपका कितना है वन है, तो यहाँ पी मैंने फ्लोरीन वन हो गया और क्यू हमारा थ्री पॉइंट तीन हो गया। तो मतलब आर इलेवन का फॉर्मूला होता है C F C L three. तो अगर एग्जाम में निकालने को आता है R eleven, R twelve, R twenty two, R one thirty four है, तो आप इस तरह से इनका फॉर्मूला निकाल सकते हैं। ये सब वो क्लियर हो गया। तो मैंने आपको दिखा दिया आर इलेवन करके, तो आपको पता होगा R eleven, R twelve, R twenty two, R one thirty four है। यही एग्जाम में मोस्ट ऑफ द टाइम इसी से क्वेश्चन आता है। तो तीनों का formula C F C L three, C F two C L two, C H F two C L और C two H two F four. अभी मैं आगे आपको ऐसा ट्रिक बताऊंगा जहां पे इस फॉर्मूले को, केमिकल फॉर्मूले को आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है, आप विद इन सेकंड आंसर कर देंगे। कैसे, अभी आ-, आगे बताऊंगा, ठीक है। अनसैचुरेटेड का अच्छा मान लीजिए R one one five zero है, सिमिलरली are के बाद चार डिजिट है, होना भी चाहिए, यहाँ भी है, तो M minus one N plus one P से कंपेयर करिए, एम एन पी की वैल्यू निकालिए, पुट कर दीजिए, तो इसका फॉर्मूला होता है सी टू एच फोर। और इनऑर्गेनिक का अगर आपको करना है तो इनऑर्गेनिक के लिए कुछ रूल नहीं है, एक रूल होता है R dash seven hundred plus molecular weight, इनका nomenclature होगा R dash seven hundred plus molecular weight. Most commonly used in refrigerant कौन कौन से, N H three, C O two, S O two, H two O, air, ये मोस्ट कॉमनली यूज्ड हैं। एन एच थ्री का मॉलिक्यूलर वेट होता है सत्रह, तो R seven one seven, C O two का मॉलिक्यूलर वेट होता है फोर्टी फोर, तो R seven forty four, S O two का मॉलिक्यूलर वेट होता है sixty four, R seven sixty four, H two O का मॉलिक्यूलर वेट होता है eighteen, R seven one eight, air का मॉलिक्यूलर वेट होता है twenty nine, R seven twenty nine. तो इन ऑर्गेनिक रेफ्रिजरेंट आप आप डायरेक्टली देखते ही पहचान जाएंगे, N H three, C O two, S O two, H two O, air, इस तरह से आपको सबका मॉलिक्यूलर वेट याद हो गया, seventeen, forty four, sixty four, eighteen, twenty nine. अब हम लोग देखते हैं एग्जाम में मोस्ट ऑफ द टाइम जो क्वेश्चन आता है वो इससे आता है, R eleven, R twelve, R twenty two, R one thirty four. Option दे देगा इसमें से कौन सा आर इलेवन का है, कौन सा आर ट्वेल्व का है, कौन सा आर ट्वेंटी टू का है, इसको कैसे करेंगे विद इन सेकेंड्स वो देखते हैं। देखिए ट्रिक क्या है, तो ट्रिक सबसे पहले ये है R eleven, R twelve, R twenty two, R one thirty four है, उनका फॉर्मूला मैंने लिख लिया। तो आप देख रहे होंगे जैसे जैसे ये नंबर इंक्रीज कर रहा है वैसे वैसे यहाँ पे number of chlorine atom decrease कर रहा है। तो यही ट्रिक है, as the number increases number of chlorine atom decreases. तो इलेवन, आर इलेवन में तीन क्लोरीन, आर ट्वेल्व में दो क्लोरीन, आर ट्वेंटी टू में एक chlorine, R one thirty four में जीरो क्लोरीन। और आपने पढ़ा होगा eco friendly refrigerant, eco friendly refrigerant वही रेफ्रिजरेंट होता है जिसमें क्लोरीन एटम एब्सेंस हो, तो इसीलिए इसका एग्जांपल है r134a।
Eco friendly refrigerant R one thirty four A है या फिर इसका ozone depletion potential सबसे लीस्ट होता है R one thirty four. Exam में क्वेश्चन आता है इन चारों में कौन सा eco friendly, eco friendly वही होगा जिसमें क्लोरीन एटम एब्सेंस हो। तो ट्रिक क्या है, जैसे जैसे नंबर इंक्रीज करेगा वैसे वैसे नंबर ऑफ क्लोरीन एटम डिक्रीज करेगा। तो मतलब R eleven, R twelve, R twenty two, eleven में तीन क्लोरीन, दो क्लोरीन, एक क्लोरीन, जीरो क्लोरीन, ऐसे याद कर लीजिए। ग्यारह, बारह, बाईस, वन थर्टी फोर, तीन, दो, एक, जीरो, ये ट्रिक हो गया। नंबर बढ़ रहा है, क्लोरीन एटम घट रहा है। और एक छोटा सा नोट देख लीजिए, azeotropes क्या होता है। Azeotropes are the mixture of refrigerant which behaves like a pure substance. जितने भी azeotropes होते हैं वो most of the time start होंगे आर फाइव हंड्रेड, मतलब फाइव हंड्रेड की सीरीज होती है, five hundred two, five hundred three, five hundred seventeen, five hundred four, तो जनरली स्टार्ट होंगे फाइव हंड्रेड से। और azeotropes जब हम बोलते हैं मिक्सचर ऑफ refrigerants, तो इसके अंदर carbon, hydrogen, fluorine, chlorine approximately सारे ही आ जाते हैं, क्योंकि मिक्सचर ऑफ refrigerants तो फ्लोरीन भी आ जाएगा, क्लोरीन सब, सब इसमें मिक्सअप हो जाएगा। अब कुछ क्वेश्चन देखते हैं जहाँ पे आपको इस ट्रिक का फायदा मिलेगा। देखिए ये क्वेश्चन exam में आया, R twenty two is the short name for. अब exam में आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप आर ट्वेंटी टू को फिर लिखें R dash M minus one N plus one, इतना करने का टाइम नहीं होता है। तो ट्रिक क्या है, R eleven, R twelve and R twenty two. मैंने बताया था तीन क्लोरीन, दो क्लोरीन, एक क्लोरीन। तो आपको देखना है कि ग्यारह, बारह, बाईस, तीन, दो, एक, एक क्लोरीन कहाँ पर है। ये ऑप्शन कट गया, ये ऑप्शन कट गया, ये ऑप्शन कट गया, तो एक ही ऑप्शन बचा, तो जहाँ पे एक क्लोरीन। ऐसे आप निकाल सकते हैं exam में। तो देखिए ये exam इन्होंने ऑप्शन भी सेट ऐसा किया है, r11 का ये है, ये r12 का है, ये r22 का है और ये आर वन थर्टी फोर हो गया ए का है। तो इस ट्रिक से आप कर सकते हैं, जैसे जैसे नंबर बढ़ेगा क्लोरीन एटम घटता रहेगा, तीन दो एक, तो नंबर एक होगा वो आर ट्वेंटी टू का। अगला क्वेश्चन देखिए, फिर वही आर ट्वेंटी टू का फॉर्मूला कौन सा है, फिर आपको चेक करना है कहाँ पे, आपको पता है ना ग्यारह बारह एंड बाईस, तीन दो एक, तो कहाँ पे क्लोरीन एटम एक आ रहा है, ये नहीं आ रहा है, यहाँ पे नहीं आ रहा है, यहाँ पे नहीं आ रहा है, यहाँ पे एक ही ऑप्शन है। तो इससे आप तुरंत निकाल लेंगे, आपको सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि exam में इतना टाइम नहीं रहेगा आप सब पूरा सॉल्व करने जाएँ। सिमिलरली यहाँ पे पूछा है इसमें से कौन सा क्लोरो फ्लोरो कार्बन रिफ्रेजेंट है, मतलब जिसमें फ्लोरीन भी हो क्लोरीन भी हो। तो आपको पता है सेवन फोर्टी फोर किसका होता है, सेवन फोर्टी फोर एक इनऑर्गेनिक रिफ्रेजेंट है, ये होता है सी ओ टू का, तो ये तो सी एफ सी नहीं है। सात सौ अट्ठारह किसका होता है, ये होता है आपका वाटर का, तो ये भी नहीं है। तो बचा दो option, R two ninety and R five zero two. अब आप चाहिए तो उसको चेक कर लीजिए, फॉर्मूले से R dash one M minus one plus B से। बट अगर आपके पास टाइम नहीं है तो मैंने बोला है पाँच सौ दो जितनी भी फाइव सीरीज वो azeotropes होती है, और azeotrope generally mixture refrigerant है, उसके अंदर फ्लोरीन क्लोरीन जरूर आएगा। इसको सॉल्व करिएगा तो इसमें फ्लोरीन क्लोरीन मिलेगा, बट आर टू नाइन्टी को जब सॉल्व करेंगे आप तो इसमें फ्लोरीन क्लोरीन नहीं मिलेगा। तो एग्जाम में अगर टाइम नहीं है तो आप इस लॉजिक से भी आंसर निकाल सकते हैं। ओके, I hope आपको ये ट्रिक पसंद आया होगा। अगर आपको ऐसे ही ट्रिक, कंटेंट और कंसेप्ट चाहिए तो चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Till then take care, good bye.